हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट ईवीएस के वर्कशीट नंबर 17 को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द थिंग्स. बच्चे यहाँ पर चीज़ों को पहचानना है which are obtained from the plants, जो कि हमें पौधों से प्राप्त होती हैं। आंसर एज यस और no in the given box. बच्चों यहाँ पर बॉक्स दिए गए हैं, इनमें आपको यस और नो लिखकर आंसर देना है। तो फर्स्ट थिंग क्या है? मैंगो। तो मैंगो मीन्स होता है आम। मैंगो हमें किससे मिलता है, किससे हम ऑब्टेन करते हैं? प्लांट से। तो बच्चों यस इट इज़ राइट, यहाँ पर लिखेंगे यस। नेक्स्ट है डोर। डोर मीन्स क्या होता है बच्चों? दरवाज़ा। दरवाज़ा किसका बना होता है? वुड का, लकड़ी का। तो बच्चों ये हमें किससे प्राप्त होती है? प्लांट से। तो बच्चों यहाँ पर भी यस लिखेंगे। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक फ़ैन। तो बच्चों इलेक्ट्रिक फ़ैन जो है बिजली से चलता है, किसका बना होता है? आयरन का। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे नो, ये जो है हमें प्लांट से नहीं मिलता है। नेक्स्ट है ऑनियन। तो बच्चों ऑनियन किससे प्राप्त होती है हमें? ऑनियन मिलती है हमें प्लांट से, तो यहाँ पर भी यस लिखेंगे। नेक्स्ट है राइस। ये क्या है बच्चों? राइस, चावल। तो चावल भी हमें प्लांट से प्राप्त होते हैं, तो यहाँ पर भी यस लिखेंगे। नेक्स्ट है कॉटन। कॉटन मीन्स होती है कपास। ये बच्चों कपास है, कपास के पौधे हैं, तो हमें बच्चों कपास पौधों से मिलती है, तो यहाँ पर भी हम यस लिखेंगे। नेक्स्ट है फर्नीचर। तो बच्चों फर्नीचर जो है किससे बनता है? फर्नीचर लकड़ी का बनता है, और लकड़ी किससे मिलती है? पेड़ पौधों से। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे यस। नेक्स्ट है वेजिटेबल ऑयल। तो बच्चों वेजिटेबल ऑयल हमें किससे प्राप्त होता है? पेड़ पौधों से। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है, यहाँ पर लिखेंगे हम यस। अब है question number two, state whether following statements are true और फॉल्स। यहाँ पर जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं ये सही हैं, तो यहाँ पर लिखना है बच्चों ट्रू, और यदि ये गलत हैं तो यहाँ पर लिखना है फॉल्स। तो फर्स्ट है we get medicine from the plants, हमें दवाइयाँ पौधों से मिलती हैं, तो बच्चों यस इट इज़ ट्रू, तो यहाँ पर लिखेंगे ट्रू। नेक्स्ट है medicine is obtained from tulsi plant, तुलसी के प्लांट से दवाइयाँ प्राप्त होती हैं, तो बच्चों यस इट इज़ ट्रू, यहाँ पर भी ट्रू लिखेंगे। नेक्स्ट है we obtain perfume from jasmine flower, हम परफ्यूम जो है इट मीन्स इत्र किसके पौधे से प्राप्त करते हैं? चमेली के फूल से, तो बच्चों यहाँ पर भी लिखेंगे ट्रू। नेक्स्ट है paper is not made from the plants, कागज जो है प्लांट से नहीं बनता है, तो बच्चों ये गलत है, फॉल्स है, तो यहाँ पर लिखेंगे फॉल्स। नेक्स्ट है rubber is obtained from rubber tree, rubber जो है वो रबर के ट्री से बनती है, रबर के ट्री से प्राप्त होती है, तो बच्चों यस इट इज़ राइट, यहाँ पर ट्रू लिखेंगे। नेक्स्ट है we get gum from acacia tree, हमें गोंद जो है वो किसके ट्री से मिलती है? बबूल के ट्री से। तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे यस इट इज़ राइट, यहाँ पर ट्रू लिखेंगे। नेक्स्ट है table fan is made of wood. Table fan जो है लकड़ी का बनाया जाता है, तो बच्चे गलत है, टेबल फैन किसका बनता है? आयरन का, तो यहाँ पर लिखेंगे फॉल्स। नेक्स्ट है clothes are made from fibre. कपड़े रेशों के द्वारा बनाए जाते हैं, रेशे के द्वारा बनते हैं, तो बच्चों यस इट इज़ राइट, तो यहाँ पर लिखेंगे true. Life skill, energy is the capacity to do any work. Energy कहते हैं बच्चों किसको? ऊर्जा को। ऊर्जा जो है क्या है? किसी भी कार्य को करने की एक क्षमता होती है। Energy resources are limited on earth. पृथ्वी पर जो है एनर्जी की जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत ही लिमिटेड हैं, सीमित हैं। But demand is very high, लेकिन उसकी डिमांड जो है, मांग बहुत ही ज़्यादा है। So we all should conserve energy, इसीलिए हम सभी को एनर्जी को कंजर्व करना चाहिए, बचाना चाहिए। The idea of conservation of energy not only makes us more conscious about how our actions affect the environment. Energy को कंजर्व करने का तरीका ही हमें इसके बारे में कॉन्शियस नहीं बनाता कि हम कैसे हमारे जो एक्शंस हैं वो कैसे हमारे एनवायरनमेंट को अफेक्ट करते हैं, प्रभावित करते हैं। But also provides us practical way, बल्कि हमें प्रैक्टिकल इट मीन्स व्यवहारिक तरीके भी प्रोवाइड कराता है। We can be part of energy conservation, हम सभी जो हैं एनर्जी को संरक्षण करने के एक पार्ट हो सकते हैं। इट मीन्स हम इसे बचा सकते हैं। सेव एनर्जी सेव मनी, ऊर्जा को बचाओ, इट मीन्स मनी को बचाओ, सेव द प्लेनेट, और बच्चों जिस ग्रह पर हम रहते हैं उसे बचाओ। The picture which one is showing energy of fuel conservation. बच्चों उस पिक्चर पर आपको राइट मार्क करना है जो कि फ्यूल या फिर कह सकते हैं एनर्जी को कंजर्व करना, इट मीन्स इसमें एनर्जी जो है कंजर्व हो रही है, ये शो कर रही है। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में क्या है, ये कार है बच्चों, इसमें एनर्जी को वेस्ट किया जा रहा है, और जबकि यहाँ पर ये जो गाड़ी है बच्चों किससे चलती है, बिजली से चलती है, इलेक्ट्रिसिटी से। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एनर्जी का कंजर्वेशन हो रहा है। तो बच्चों इस पिक्चर पर राइट मार्क करेंगे और इस पर क्रॉस मार्क करेंगे। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर हरियाली है, पेड़ पौधे हैं जो कि क्या करते हैं, हमारी ऊर्जा को, हमारी एनर्जी को कंजर्व करते हैं, जबकि यहाँ पर पेड़ पौधे नहीं है, यहाँ पर एनर्जी या फिर कह सकते हैं फ्यूल कंजर्वेशन नहीं है। तो यहाँ पर क्रॉस मार्क करेंगे और यहाँ पर राइट मार्क करेंगे। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों क्या है, यहाँ पर ये जो बल्ब जल रहा है, लाइट जो है किससे जल रही है, सोलर एनर्जी से। तो यहाँ पर बच्चों एनर्जी को कंजर्व किया जा रहा है, इसे बचाया जा रहा है, जबकि यहाँ पर एक से ज़्यादा इट मीन्स कई सारी लाइट जली है और यहाँ पर एनर्जी जो है वेस्ट हो रही है, तो यहाँ पर क्रॉस मार्क करेंगे। संस्कारशाला, The main basis of success is positive thinking and continuous effort. सफलता का एक मुख्य आधार क्या है? सकारात्मक सोच और हमारा निरंतर प्रयास। फूड एंड ड्रिंक है, include red coloured fruits and vegetables in the diet like apple, pomegranate, red berry, cherry, strawberry, tomato and onion etcetera. बच्चों, आज आपको अपने भोजन में, अपने खाने में लाल रंग के फल और सब्जियां लेने हैं, जैसे कि सेब, अनार, रेड बेरी, लाल बेर, चेरी, स्ट्रॉबेरी, टमाटर, प्याज आदि। बच्चों, ये बात याद रखनी है, red coloured fruits and vegetables are rich in vitamins and proteins. जो रेड कलर के फ्रूट और वेजिटेबल्स होते हैं उनमें क्या होता है, विटामिन्स और जो प्रोटीन होते हैं बहुत अधिक मात्रा में होते हैं। एक्टिविटी में आज आप क्या करेंगे? Activity find out with your teacher और Google and YouTube why it is important to eat red fruits and vegetables. बच्चों, आप अपने टीचर से पूछेंगे या फिर गूगल या यूट्यूब पर देखकर पता लगाएंगे कि हमें रेड फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो हैं वो खाने इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं। तो बच्चों, नेक्स्ट है स्पोर्ट्स। आज स्पोर्ट्स में क्या करेंगे आप? प्ले कैरम और पिट्ठू with the kids in the family. आप अपने परिवार में बच्चों के साथ कैरम गेम या फिर पिट्ठू गेम खेलेंगे। अब है बच्चों daily routine. Include the following habits in your daily routine. दी गई कुछ हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को ग्रीट करके, उनका अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली। रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर। पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet. और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस। अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently. और लगातार अपने हाथों को धोते रहें। Complete your homework on time. और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.